स्वागत है आप सभी का फिर से poshan tracker help line में। सो, आज की इस वीडियो में हम लोग poshan tracker में गर्भवती महिलाओं को कैसे पंजीकृत करना है इस टॉपिक पे डिस्कस करने वाले हैं। आप सभी poshan tracker में किस प्रकार से गर्भवती महिला का न्यू रजिस्ट्रेशन करेंगे। सो, यहाँ पे आपको बेनिफिशियरी में आना है एंड यहाँ पे आप लोग प्रेग्नेंट वुमेन वाले फोल्डर पे ओपन करेंगे एंड उसके बाद आपको नीचे यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो आप लोग इस ऑप्शन को क्लिक करेंगे एंड उसके बाद आपके सामने ये फॉर्म ओपन हो जाता है। यहाँ पे जो भी डिटेल्स आपको मांगी जा रही है जिस तरह से आप लोग को उस तरह से इसको फिलअप करना है। तो सबसे पहले ऊपर आपको यहाँ पे नेम ऑफ प्रेग्नेंट वुमेन यानी यहाँ पे गर्भवती महिला का आपको नाम डालना है। फिर आप नीचे भी गर्भवती महिला का नाम डालेंगे, यानी यहाँ पे in name in your language, अपनी लैंग्वेज में आपकी कोई भाषा, आपकी जो अपनी भाषा है आप उसमें लिखना चाहते हैं तो यहाँ पर लिख सकते हैं। यदि आप लोग नहीं लिखना चाहते हैं तो आप लोग इस ऑप्शन को छोड़ भी सकते हैं एंड जो ऊपर नेम आपने लिखा हुआ है वही नेम आप लोग नीचे भी लिख लीजिएगा। एंड उसके बाद हस्बैंड नेम, तो यहाँ पे हस्बैंड नेम लिखेंगे एंड फिर आपको यहाँ पे आधार लिखना है। ऊपर आप लोग जो यहाँ पे नेम डालेंगे वो नेम आपको आधार के बेस पे डालना है। जो भी आपका आधार में सेम स्पेलिंग है वही स्पेलिंग आप लोग को यहाँ पे डालनी है। एंड उसके बाद आपको नीचे यहाँ पे आधार नंबर फिलअप कर लेना है, तो यहाँ पे आप लोग आधार नंबर डालिएगा। एंड नीचे आपको यहाँ पे आभा आईडी के लिए ऑप्शन बंद रहेगा, तो ये ऑप्शन ओपन नहीं होगा, इसलिए आपको बाद में इस गर्भवती महिला की आभा आईडी को बनवाना होगा। यानी आप लोग किस तरह से बना सकते हैं वो हमने अपने poshan tracker इसी चैनल पे अपलोड की है, आप लोग वहाँ से वॉच कर सकते हैं। एंड उसके बाद नीचे आप लोग को यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ, तो ये डेट ऑफ बर्थ आपको गर्भवती महिला की डालनी है आधार के बेस पे। आप लोग यहाँ पे आधार में आप लोग यहाँ पे आधार के बेस पे यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डालेंगे। एंड उसके बाद गर्भवती महिला का मोबाइल नंबर, आप लोग यहाँ पे मोबाइल नंबर डालेंगे। आप लोग किसी भी फैमिली मेम्बर का यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल सकते हैं। एंड उसके बाद नीचे है कैटेगरी, तो आप लोग यहाँ पे सिलेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ से आप लोग अपनी कैटेगरी को सिलेक्ट कर लेंगे। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसको आप लोग को छोड़ना है। एंड उसके बाद आप लोग यहाँ पे is this your first pregnancy, क्या आपकी ये पहली गर्भावस्था है, यदि पहली बार गर्भवती महिला है तो आप लोग यस कीजिएगा, यानी सेकंड बार गर्भवती महिला है तो आप लोग नो पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद है नीचे आपका has there been a miscarriage before, तो यहाँ पे ये पूछा जा रहा है कि क्या महिला का पहले गर्भपात हुआ है हुआ है तो आप लोग हाँ पे ना पे क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे गर्भपात नहीं हुआ है पहले, तो इसलिए हमने यहाँ पे नो किया हुआ है।
एंड उसके बाद लास्ट में आपको गर्भवती महिला का लास्ट एल एम पी डेट यहाँ पे लिखनी है। तो आप लोग लास्ट पीरियड का जो भी डेट होगा तो वो एल एम पी डेट आप लोग यहाँ पे मेंशन करेंगे। आप लोग एल एम पी डेट को भरते वक्त विशेष ध्यान रखिएगा कि आप लोग को अच्छे से ही जो उसकी रियल एल एम पी date है वो ही यहाँ पे चढ़ानी है। तो यहाँ पे यदि आप लोग फेक एल एम पी date चढ़ाते हैं तो आप लोग को यदि यहाँ पे poshan tracker के अकॉर्डिंग जब तक उसको नवा मंथ कंप्लीट नहीं होगा तब तक यहाँ से वो हटेगा नहीं। तो इसलिए आप लोग यहाँ पे एल एम पी डेट को कंफर्म करके ही डालिएगा। एंड उसके बाद यहाँ से एंड उसके बाद नीचे आपको फॉर्म सबमिट करना है। तो इस तरह से आप लोग को यहाँ पे गर्भवती महिला का न्यू रजिस्ट्रेशन करना है। तो चलिए अभी हम इसको सारी डिटेल को यहाँ पे फिलअप करते हैं एंड उसके बाद को फॉर्म को सबमिट करते हैं। तो अभी हमने यहाँ पे सारी डिटेल को फिलअप कर लिया है। अब हम यहाँ से फॉर्म को सबमिट करेंगे। इस तरह से आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा, यानी आपकी डिटेल सक्सेसफुल हो जाएगी। यहाँ पे न्यू गर्भवती महिला का रजिस्ट्रेशन यहाँ पे हो जाएगा। तो इस तरह से आप लोग अपना फॉर्म सबमिट कीजिएगा, अपनी गर्भवती महिलाओं का रजिस्ट्रेशन poshan tracker पर कीजिएगा। एंड उसके बाद आपको बैक जाने के लिए यहाँ पे गो टू होम वाले ऑप्शन को क्लिक करना है। आप लोग यहाँ पे क्लिक करके अपने होम पेज पे आ सकते हैं। तो चलिए अब हमें सेकंड काम क्या करना है, आप लोग यहाँ पे आएंगे फिर से अपनी बेनिफिशियरी पे एंड उसके बाद यहाँ पे आपको चेक करना है कि आपकी गर्भवती महिला यहाँ पे शो हो रही है या फिर नहीं हो रही है। तो यहाँ पे आपको जस्ट दिखाई भी देती है या फिर नहीं भी दिखाई दे सकती है। आप लोग यहाँ पे कुछ देर वेट करेंगे तो आपका यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन की संख्या यहाँ पे आ जाएगी। आप लोग अभी देख सकते हैं हमारा पहले यहाँ पर शून्य था, अभी हमने एक गर्भवती महिला का यहाँ पे पंजीकरण किया तो हम यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं उसकी संख्या शो होने लग गई है। यहाँ पे आप सभी को दोबारा रजिस्ट्रेशन नहीं करना है। यदि आपकी गर्भवती महिला या फिर आप लोग poshan tracker में किसी भी लाभार्थी को पंजीकरण कर रहे हैं, आपने उसको एक बार पंजीकरण कर लिया है एंड सक्सेसफुल का ऑप्शन भी वहाँ पे आप लोग को दिखाई दे रहा है। एंड उसके बाद जब आप लोग यहाँ पे चेक करने के लिए आते हैं तो आपको यहाँ पे संख्या शो नहीं होती है। तो ऐसी कंडीशन में आपको उसको दोबारा से रजिस्ट्रेशन नहीं करना है। आप लोग वेट कीजिएगा, हो सकता है आपको चौबीस घंटे के अंदर दिखाई दे। यदि चौबीस घंटे के अंदर भी नहीं दिखाई देता है तो आप लोग वेट करेंगे। यदि आपको नहीं फिर भी शो नहीं होता है तो आप लोग दोबारा से उसका रजिस्ट्रेशन नहीं करेंगे, क्योंकि दोबारा से रजिस्ट्रेशन करेंगे तो जब आपका जो poshan tracker में एरर होता है या फिर आप लोग कभी poshan tracker में स्पेस स्पेस नहीं होता है, उस कारण भी आपका वहाँ पे वो शो नहीं होता है। आपको स्पेस को हटा लेना है, यानी अपना poshan tracker का डाटा क्लीन कर लेना है। वो आप लोग को किस तरह से करना है, आप लोग थोड़ा सा अपना poshan tracker के ऐप पे आएंगे। बाहर से आप लोग यहाँ पे अपना poshan tracker ऐप पे आएंगे, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। हल्का सा आपको इस poshan tracker को प्रेस करना है, यानी दबाना है थोड़ा सा हल्का सा।
आप लोग दबाएंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे poshan tracker के आगे लिखा हुआ छोटा सा आइकन दिखाई दे रहा है, आप लोग इसे क्लिक करेंगे। एंड यहाँ से आप लोग अपना स्टोरेज को क्लीन कर लेंगे। यहाँ पे आपको एक स्टोरेज वाला ऑप्शन दिखाई देगा। आपकी फ़ोन की सेटिंग पे बात होती है कि आपकी फ़ोन की सेटिंग किस तरह की है। आप लोग यहाँ पे स्टोरेज वाले ऑप्शन को क्लिक करेंगे एंड उसके बाद यहाँ पे आपको इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। एंड नीचे आपको data clean, clear data and clear cache का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे हमको क्लियर डाटा वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। मेरे फ़ोन की स्क्रीन में आपको नीचे की साइड क्लियर डाटा का ऑप्शन लिखा हुआ है। आप सभी को यहीं पे कहीं पे भी एक डाटा क्लियर क्लियर डाटा का ऑप्शन मिलेगा, तो आप लोग उससे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको ओके करना है। ओके करेंगे तो आपका poshan tracker में जो बकाया डाटा है वो क्लीन हो जाएगा। एंड फिर से अपना poshan tracker ओपन करेंगे तो यहाँ पे आप लोग चेक करेंगे, आपका वो लाभार्थी यहाँ पे शो होने लग जाएगा। तो इस तरह से आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यदि आपका शो नहीं हो रहा है poshan tracker में लाभार्थी, आपको दोबारा उसको रजिस्ट्रेशन नहीं करा करना है। यदि आपने दो पहली बार रजिस्ट्रेशन किया वो poshan tracker में शो नहीं हो रहा है सक्सेसफुल होने के बाद भी, और आप लोग ने दोबारा से उसका रजिस्ट्रेशन कर लिया है, दो बार रजिस्ट्रेशन कर लिया है, फिर भी वो poshan tracker में शो नहीं हो रहा है, तो आप लोग जब यहाँ पे इस तरह से ट्राई करेंगे कि उसका पोषण ट्रैक की poshan tracker का डाटा क्लीन करेंगे, तब उसके बाद आप लोग चेक करेंगे तो आपके दो बार रजिस्ट्रेशन किए हुए लाभार्थी दो बार ही यहाँ पे शो होने लग जाएंगे। तो आपको एक ही बार करना है poshan tracker में रजिस्ट्रेशन। एंड यहाँ पे अभी हमने इस गर्भवती महिला का रजिस्ट्रेशन किया है, तो रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको यहाँ पे उसको वेरीफाई भी करना है। तो poshan tracker में आपको Aadhar verify कैसे करना है यहाँ पे हम लोग देखेंगे। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं इसका अनवेरीफाई लिखा हुआ है। तो आपको वेरीफाई करने के लिए यहाँ पे नेम पे क्लिक करना है। आप लोग नेम पे क्लिक करेंगे। जैसे आप लोग नेम पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे ऊपर वेरीफाई का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे सबसे नीचे आप लोग आधार देख सकते हैं, सामने आपको वेरीफाई का ऑप्शन मिला मिलेगा सामने आपको वेरीफाई का ऑप्शन मिलेगा। आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे एंड उसके बाद आपकी डिटेल यहाँ पे ओपन हो जाएगी। तो यहाँ से आप लोग इसको आधार के बेस पे मिला लीजिएगा, यानी आपके आधार में यही चीज़ लिखी होनी चाहिए जो यहाँ पे लिखा हुआ है। यहाँ पे सबसे ऊपर आपको नेम दिखाई दे रहा होगा, आप लोग यहाँ से नेम चेक करेंगे। ये नेम आपके आधार के बेस पे होना चाहिए। एंड उसके बाद आधार नंबर चेक करेंगे, फिर डेट ऑफ बर्थ, फिर यहाँ पे मेल फीमेल। यदि आपकी ये पूरी डिटेल सही है तो आप लोग यहाँ से वेरीफाई करेंगे तो आपका ये सक्सेसफुल हो जाएगा। यदि आपके आधार में कुछ और नेम है, यहाँ पे कुछ और नेम चढ़ गया है, तो आप लोग को अपडेट वाले ऑप्शन पे जाके वहाँ से अपडेट करके यहाँ पे आधार के बेस पे डिटेल को चढ़ा के तब जाके यहाँ पे आपको वेरीफाई होगा। यदि ये आप लोग इस तरह से यहाँ पे गलत डिटेल भरी हुई है, आप लोग वेरीफाई करेंगे तो नहीं होगा, आधार डज not match इस तरह से आपको बताएगा। तो चलिए अभी हमारी डिटेल पूरी सही है, हम लोग इसको क्लिक करके देखते हैं। जैसे हमने वेरीफाई किया तो आप लोग को वेरीफाई का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। इस तरह से ग्रीन कलर के इसमें सक्सेसफुल का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। तो ये हमारा आधार वेरीफाई सक्सेस हो गया है। तो इस तरह से आपको poshan tracker में आधार वेरीफाई भी कर लेना है। तो यहाँ से आप लोग को नीचे बैक का ऑप्शन दिया गया है, तो आप लोग यहाँ से बैक आएंगे एंड उसके बाद फिर से आप लोग यहाँ पे आ जाएंगे। तो यहाँ पे हमने आधार वेरीफाई कर लिया है एंड उसके बाद आपको यहाँ पे मोबाइल वेरीफाई भी कर लेना है। तो यहाँ पे आप वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो इस तरह से आप लोग मोबाइल वेरीफाई भी कर लीजिए। तो चलिए अभी हम फिर से अपना बेनिफिशियरी ओपन करके देखते हैं एंड उसके बाद आपको पुनः फोल्डर को ओपन करके भी देख लेना है कि आपका यहाँ पे ग्रीन कलर में वेरीफाई का ऑप्शन आ रहा है। यदि आपको यहाँ पे येलो या रेड कुछ और दिखाई देता है तो इसका मतलब आपका poshan tracker में वेरीफाई नहीं हुआ है। ग्रीन ऑप्शन आने पे आपका poshan tracker में आधार वेरीफाई हो चुका है। तो इस तरह से आप लोग poshan tracker में आधार वेरीफाई कीजिएगा। तो इस तरह से आप लोग poshan tracker में न्यू रजिस्ट्रेशन कीजिएगा, साथ ही साथ आप लोग Aadhaar verify, mobile verify भी कंप्लीट करिएगा। तो उम्मीद करती हूँ कि आप सभी को ये जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि जानकारी आप सभी के लिए हेल्पफुल रही तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने स्टाफ में सभी आंगनबाड़ी वर्कर तक। और poshan tracker से रिलेटेड कोई भी समस्या है, सवाल है, आप लोग हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और यदि चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन घंटी प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए मैं मिलती हूँ आप सभी को एक नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बाय बाय।